Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हो और खुश हो। देखिए, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। हमने वाइट, ब्लैक और रेड कलर का ऊन यूज़ करके कान्हा जी की ये सुंदर सी पोशाक बनाई है और साथ में हमने कान्हा जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी कैप भी बनाई है। चारों तरफ से इसमें बहुत अच्छी फ्रिल आएगी और आगे से हमने यहाँ पे एक मोती भी टक करके लगाया है, जिससे कि ये जो कैप का फ्रिल है वो कान्हा जी के फेस को ढकेगा भी नहीं। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने देखिए तीन कलर का ऊन ले लिया है, रेड कलर, वाइट कलर और ब्लैक कलर का। ये जो रेड और वाइट कलर का ऊन है ये मीडियम साइज का था, तो इसीलिए हमने इसको सिंगल ही रखा है। पर ये जो ब्लैक कलर का ऊन था ये बहुत पतला था, तो इसीलिए हमने इसको डबल करके यूज़ किया है। और साथ में हमने ये दस नंबर की क्रोशिया ले ली है। तो चलिए अब हम ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चोली बनाएंगे। तो चोली बनाने के लिए हमने देखिए व्हाइट कलर का ऊन ले लिया है। हमें देखिए इस तरीके से एक लूप बना लेनी है। अब हमें लूप के अंदर क्रोशिया को डालना है और हुक में ऊन को लेकर लूप में से निकाल लेना है। फिर हम इसको खींचकर ऐसे टाइट कर लेंगे तो ये यहाँ पर लॉक हो जाएगा। अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकाल लेना है तो ये एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। ऐसे ही हम टोटल पंद्रह यानी फिफ्टीन चेन्स बना लेंगे। पंद्रह चेन बनाकर कंप्लीट करने के बाद जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम कट करके निकाल देंगे। अब हमें दो चेन और बना लेनी है, यानी कि पंद्रह चेन हमने पहले से बनाई थी, दो चेन हम और बनाएंगे तो अब टोटल सत्रह यानी सेवनटीन चेन्स हो गई हैं। अब जो दो चेन हमने एक्स्ट्रा बनाई उसको छोड़कर तीसरी चेन में हमें क्रोशिया को डालना है और उनको फंसा कर निकाल लेना है। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। अब इसके बाद वाली चेन में भी हम क्रोशिया को डालेंगे, उनको फंसा कर निकालेंगे, दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकाल लेंगे तो फिर से ये सिंगल क्रोशिया बन गई। इसी तरीके से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसको पलट लेना है और पलटकर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में ऊन को एक बार ऐसे लपेटना है और देखिए यहाँ से हमने तीन चेन बनाई है तो इसके बाद वाली चेन में हमें क्रोशिया को डालना है और ऊन को फंसाकर निकाल लेना है। तीन फंदे हो गए तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है। तो देखिए ये इस तरीके से डबल क्रोशिया बन गई। अब हम इसी चेन में से एक बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे तो हमें फिर से देखिए क्रोशिया में उनको लपेट लेना है और इसी चेन में हम डालेंगे क्रोशिया को जहाँ से हमने पहले डबल क्रोशिया बनाई है और ऊन को फंसाकर हम निकाल लेंगे। फिर से देखिए तीन फंदे हो गए क्रोशिया में तो अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालना है। दो फंदे बचे तो अब हम क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालेंगे। तो इस तरीके से ये एक ही चेन में से हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाई। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे तो ये एक डबल क्रोशिया हो गई और ये दूसरी डबल क्रोशिया हो गई। ऐसे ही हमें हर एक चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको पलट लेंगे और हमें कान्हा जी की स्लीव बनानी है। तो पहले देखिए हम तीन चेन बनाएंगे। ये हमने तीन चेन बना ली, इसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानेंगे। अब इसके आगे की चार चेन में हमें एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो देखिए ये एक चेन हो गई, ये दूसरी चेन हो गई। हर चेन में से हम एक एक बार ही डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब ये तीसरी चेन हो गई और ये चौथी चेन हो गई। तो देखिए हमने शुरू में जो तीन चेन बनाई थी वो भी डबल क्रोशिया हो गई, फिर उसके आगे की चार चेन में भी हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाई, तो अब टोटल पांच डबल क्रोशिया हो गई हैं। अब इसके आगे की छह चेन हमने काउंट करके छोड़ देनी है। एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः चेन हमने छोड़ दी। सातवीं चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। सातवीं चेन में डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब आप देख सकते हैं कान्हा जी की एक स्लीव बनकर तैयार है। अब ये जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाई है ना, इसके आगे की छह चेन में भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो एक डबल क्रोशिया हमने पहले से बनाई है, छह डबल क्रोशिया हम और बनाएंगे तो टोटल सात डबल क्रोशिया हो जाएंगी बीच में। हमने देखिए टोटल सात डबल क्रोशिया बीच में बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब हमें फिर से छः चेन काउंट करके छोड़नी है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन हमने छोड़ दी। सातवीं चेन में हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ऐसे कान्हा जी की दूसरी स्लीव भी बन गई। अब देखिए हमने ये जो एक डबल क्रोशिया बनाई है, इसके बाद सिर्फ चार चेन बची हैं, तो इसमें भी हम एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो एक डबल क्रोशिया पहले से है, चार डबल क्रोशिया और बनेगी तो टोटल पांच डबल क्रोशिया हो जाएंगी। जैसे कि हमने शुरू में भी देखे यहाँ से यहाँ तक पांच डबल क्रोशिया ही बनाई थी, वैसे हमें इधर भी पांच डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करना है। अब देखिए कान्हा जी की दोनों स्लीव बनकर तैयार हो गई है। हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम कान्हा जी के लिए स्लीव बनाएंगे तो हमें बहुत छोटी स्लीव नहीं बनानी है, क्योंकि अगर छोटी स्लीव होती है तो कान्हा जी को ड्रेस पहनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। इसीलिए हमें हमेशा थोड़ी सी बड़ी स्लीव बनानी चाहिए जिससे कि हम आसानी से कान्हा जी को ड्रेस पहना सकें। अब हम इसको पलट लेंगे फिर से और पलट कर हमें तीन चेन बनानी है। एक दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब इसके बाद वाली चेन में हमें एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें देखिए इसको यहाँ से लेकर लास्ट तक पूरी लाइन बीनकर कंप्लीट करनी है। एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब देखिए चोली बनकर बिल्कुल तैयार है। मैं आपको इसको फोल्ड करके दिखाती हूँ। जब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो देखिए चोली का शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमने ये ब्लैक कलर का ऊन ले लिया है, हम इसमें घेर बनाएंगे। तो घेर बनाने के लिए देखिए ये जो लास्ट में एक चेन बची हुई है, पहले हम इसको पलट लेंगे और लास्ट में जो एक चेन है यहाँ से हमें ये ब्लैक कलर का ऊन निकाल लेना है। अब हम नॉट लगाकर इसको यहीं पे जॉइंट कर लेंगे। नॉट लगाकर हमने देखिए ब्लैक कलर का ऊन जॉइंट कर लिया है और ये जो व्हाइट वाला ऊन है इसको हमें कट करके नहीं निकालना है, इसको भी हमें यहीं पे छोड़ देना है। अब देखिए जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर एक बार निकाल लेंगे, जिससे कि ब्लैक कलर का फंदा हो जाएगा इसमें। अब देखिए हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसके बाद वाली चेन में से हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार और ये दो बार। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, देखिए एक बार और ये दो बार। इसी तरीके से हर एक चेन में से दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब आप देख सकते हैं घेर का लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर हम फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाई हमने। अब नीचे से हमें एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में क्रोशिया को डालना है। देखिए हमने यहाँ से चेन बनाई थी, बीच में एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में हम क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल लेंगे। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालकर ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाकर चेन को ज्वाइंट कर लेंगे। फिर से हमें तीन चेन बनानी है और एक चेन हम छोड़ देंगे, दूसरी चेन में हमें क्रोशिया को डालना है। बीच में देखिए एक चेन हमने छोड़ दी, दूसरी चेन में से हमें फिर से सिंगल क्रोशिया बनाकर इसको ज्वाइंट कर लेना है। फिर से हम तीन चेन बनाएंगे और एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में से सिंगल क्रोशिया बनाकर ज्वाइंट कर लेंगे। इसी तरीके से हमें तीन चेन बनानी है और बीच में एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में सिंगल क्रोशिया बनाकर ज्वाइंट करते जाना है। ऐसे हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तीन तीन चेन बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हमें ये रेड कलर का ऊन लेना है और ये जो लास्ट वाला फंदा है यहाँ पर हमें ये रेड कलर का ऊन ज्वाइंट कर लेना है। रेड कलर का ऊन ज्वाइंट करने के बाद अब देखिए जहाँ से हमने ऊन ज्वाइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर पहले ऊन को निकाल लेंगे। अब हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। चेन बनाने के बाद अब देखिए यहाँ पे जो हमने चेन बनाकर इसको सिंगल क्रोशिया बनाकर ज्वाइंट किया था, इस चेन में से हमें तीन बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो हम देखिए क्रोशिया में उनको लेंगे और ये जो चेन हमने बनाया है यहाँ सेंटर से, ये जो जगह खाली है ना एक लूप की तरह, इसमें से हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो पहले देखिए ये एक डबल क्रोशिया हो गई, फिर इसी में से हम दूसरी डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम इसी में से तीसरी डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो तीन डबल क्रोशिया बनाई हमने। अब यहाँ पे जो सिंगल क्रोशिया बनी हुई है यहीं पर हमें सिंगल क्रोशिया बनाकर इसको जॉइंट कर लेना है। फिर से देखिए इसके बाद वाली जो चेन हमने बनाकर जॉइंट की है इसमें से हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब यहाँ पे जो ये सिंगल क्रोशिया बनाई है हमने, यहाँ से सिंगल क्रोशिया बनाकर हम इसको जॉइंट कर लेंगे। तो इसी तरीके से देखिए ये जो तीन चेन बनाई है हमने, इसमें से हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर ये जो सिंगल क्रोशिया बनाई है हमने, इसमें से हम सिंगल क्रोशिया बनाकर इसको जॉइंट कर लेंगे। ऐसे ही हमें ये पूरी लाइन बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए पूरी लाइन कंप्लीट की। अब आप देख सकते हैं इसका घेर कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हमें इसको फिर से पलट लेना है और पलट कर अब हमें चार चेन बनानी है। एक, दो, तीन और ये चार, चार चेन बनाई हमने। और ये जो सिंगल क्रोशिया बनाई है ना हमने बीच में, यहाँ से हम इसको फिर से सिंगल क्रोशिया बनाकर जॉइंट कर लेंगे। फिर से हमें चार चेन बनानी है और ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाई है इसमें हम यहाँ से इसको जॉइंट कर लेंगे सिंगल क्रोशिया बनाकर इस तरीके से। फिर से हम चार चेन बनाएंगे और यहाँ से फिर ये जो डबल क्रोशिया हमने बनाई इसको छोड़कर बीच में जो सिंगल क्रोशिया जॉइंट की है हमने, यहाँ से हम फिर से सिंगल क्रोशिया बनाकर जॉइंट करेंगे। ऐसे ही चेन बनाते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। चार चेन बनाकर फिर सिंगल क्रोशिया में जॉइंट करते हुए हमने देखिए पूरी लाइन कंप्लीट कर ली। अब हमें वाइट कलर का ऊन लगाना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जो एक फंदा बचा हुआ है यहाँ से हम ऐसे वाइट कलर का ऊन निकाल लेंगे। ये जो पहले हमने यहीं पे जॉइंट करके छोड़ा था वही वाला वाइट कलर का ऊन हमने यहाँ से निकाल लिया है। हमें इसको बहुत टाइट नहीं खींचना है, नहीं तो इस पर शिकन आ जाएगी। अब हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। हमने तीन चेन बना ली। अब देखिए हमने ये जो चेन बनाकर जॉइंट की है ना, इसमें से हमें चार डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए ये एक बार, ये दो बार, ये तीन और ये चार। हमने देखिए टोटल चार डबल क्रोशिया बना ली है। अब ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाई है इसमें से हम इसको जॉइंट कर देंगे। फिर से हमें क्रोशिया में उनको लेना है और ये जो चेन हमने बनाकर जॉइंट की है इसमें से हमें चार बार डबल क्रोशिया बनानी है। एक, दो, तीन और ये चार। फिर से ये जो सिंगल क्रोशिया बनाई हमने, इसमें से हम इसको सिंगल क्रोशिया बनाकर ज्वाइंट कर लेंगे। फिर से इसके बाद वाली जो चेन है इसमें से हमें चार डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करनी है और जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाई हुई है उसमें से हम सिंगल क्रोशिया बनाकर इसको जॉइंट कर देंगे। इसी तरीके से बीनते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। चार चार डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है तो हमें इसको ऐसे ढीला कर लेना है और बचा हुआ एक्स्ट्रा ऊन इसमें से निकाल कर और टाइट करके हम इसको कट कर लेंगे। लॉक करने के बाद अब आप देख सकते हैं ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पीछे की तरफ से जो ये ओपन वाली साइड है तो यहाँ के लिए हमने ये टिप टैप बटन ले लिया है। इसको हम ऐसे ओपन करेंगे और एक पीस यहाँ पे लगा लेंगे, दूसरा पीस यहाँ पे लगा लेंगे और फिर हम कान्हा जी को ड्रेस पहनाकर इस तरीके से देखिए इसको बंद कर लेंगे। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। ड्रेस कंप्लीट होने के बाद अब हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए हमने देखिए ये ब्लैक कलर का ऊन लिया है। सबसे पहले हम लूप बना लेंगे और लूप के अंदर क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकालकर लॉक कर लेंगे। अब हमें पांच चेन बनानी है, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। हमने जो पांच चेन बनाई है ना, तो पहली वाली चेन में हमें देखिए इसको लॉक करना है। पहली वाली चेन में हम क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकाल लेंगे। क्रोशिया में दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए ये जॉइंट हो गया। बीच में आप देख सकते हैं एक होल की तरह ऐसे बन जाएगा। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा ऊन है इसको हम कट करके निकाल देंगे। अब हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाने के बाद अब ये जो होल है ना इसमें से हमें डबल क्रोशिया बनानी है। तो ऐसे देखिए हम इस होल में से एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसी में से हम दूसरी बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से हमें टोटल पंद्रह यानी कि फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। देखिए डबल क्रोशिया बनाने के बाद हम इसको ऐसे खींच के टाइट भी करते जाएंगे जिससे कि आगे भी हमें डबल क्रोशिया बनाने के लिए जगह बनती जाएगी। पंद्रह डबल क्रोशिया बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए शुरू में जो हमने तीन चेन बनाई थी तो उसकी पहली वाली चेन में हमें डालना है क्रोशिया को और उनको फंसाकर निकाल लेना है। दो फंदे हो गए तो इस वाले फंदे को हम इसमें से निकाल कर ऐसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। अब देखिए पूरा सर्कल बनकर तैयार है। अब हमें दो चेन बनानी है, एक और ये दो। हमने दो चेन बनाई। अब इसके बाद वाली चेन में से हमें सिंगल क्रोशिया बनानी है। फिर देखिए इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब इसको भी हम स्लिप स्टिच लगाएंगे। तो शुरू में जो दो हमने चेन बनाई थी उसमें से हम पहली चेन में क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालकर ऐसे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तो अब देखिए इसमें गहराई आ जाएगी कैप की तरह से। अब हमें ये वाइट कलर का ऊन ले लेना है और यहाँ जो एक फंदा बचा हुआ है यहाँ पर हम ये वाइट कलर का ऊन जॉइंट कर लेंगे। अब देखिए जहाँ से हमने ये वाइट कलर का ऊन जॉइंट किया है उसी चेन में हम क्रोशिया को डालकर ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। हमें फिर से तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। तीन चेन बनाई हमने। अब इसके बाद वाली चेन में से हमें एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। वाइट कलर के ऊन से डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको लास्ट में स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तो जो तीन चेन थी उसकी पहली वाली चेन में से ऊन को निकाल कर हम ऐसे इसको स्लिप स्टिच लगाएंगे। अब हमें ये वाइट कलर का ऊन जॉइंट करके कट कर देना है और यहाँ पर हमें ये रेड कलर का ऊन जॉइंट कर लेना है। रेड कलर का ऊन जॉइंट करने के बाद अब जहाँ से ऊन जॉइंट किया हमने उसी चेन में क्रोशिया को डालकर हम ऊन को फंसा कर निकाल लेंगे। देखिए अब हमें ये तीन चेन बनानी है। फिर इसके बाद वाली जो चेन है इसमें से हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक बार, ये दो बार और ये तीन बार। हमने एक ही चेन में से तीन बार डबल क्रोशिया बनाई है। अब इसके बाद वाली चेन में से भी हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये एक, ये दो और ये तीन। इसी तरीके से हमें हर एक चेन में से तीन तीन बार डबल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेयर आ जाएगा। तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करने के बाद अब हम इसको भी लास्ट में स्लिप स्टिच लगाकर ज्वाइंट करेंगे। तो जो तीन चेन बनाई थी हमने उसी में से ऊन को निकालकर ऐसे हम इसको स्लिप स्टिच लगा लेंगे और लास्ट में एक फंदा बचा है तो हमें इसको अब यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब हमने ये वाइट कलर की मोती ले ली है। यहाँ आगे की तरफ से हमें देखिए इसको ऐसे मोड़ना है और मोड़ने के बाद अंदर की तरफ से हम इसमें सुई डालेंगे और पहले एक बार इसको हमें यहीं पे लॉक कर लेना है। फिर हमें ये वाइट कलर की मोती ले लेनी है और मोती को हमें यहीं पे जॉइंट कर लेना है। तो देखिए अब कान्हा जी के लिए कैप बनकर भी बिल्कुल तैयार है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress और कैप बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.